हेलो दोस्तों, मैं सागर कुमार आप सभी का एसएससी में स्वागत करता हूं। आज मैं आप सभी के साथ पॉलिटी के बारे में डिस्कस करूंगा और यह पूर्ण विश्वास के साथ कह सकता हूं कि आज तक, अभी तक आपने पॉलिटी के बारे में जो कुछ भी जहां कहीं से भी अध्ययन किया है उससे अधिक कुछ ना कुछ इसमें सीखने को ज़रूर मिलेगा। और आप इस वीडियो को अंतिम अंतिम तक देखें। यदि आपको लगे कि इसमें कुछ मटेरियल है, कुछ नया चीज़ आपको सीखने को मिला है, तो आप वीडियो को जो है लाइक ज़रूर कीजिएगा, अन्यथा डिसलाइक कर सकते हैं, कोई गम नहीं है मुझे। लेकिन यह पूर्ण दावा है और पूर्ण विश्वास है कि जो मटेरियल इसमें मिलेगा आपको अभी तक आपको कहीं नहीं मिला होगा। तो आइए चलते हैं, आखिर क्या मटेरियल है पॉलिटी का। हम लोग इस वीडियो में जो डिस्कस करेंगे वह होगा भारत में संवैधानिक विकास, यानी भारत के संविधान का विकास कैसे हुआ, यह सब जानेंगे। देखिए, इतिहास में आप लोगों को मिला होगा पढ़ने के लिए कि सत्रह सौ सत्तावन ईस्वी में प्लासी की युद्ध हुई थी और उसमें अंग्रेजों को जो है विजय प्राप्त हुई। सत्रह सौ चौंसठ ईस्वी में बक्सर का युद्ध हुआ था, उसमें भी अंग्रेजों को जो है विजय प्राप्त हुआ। उसके बाद सत्रह सौ पैंसठ ईस्वी में इलाहाबाद की संधि होती है। क्वेश्चन पूछता है कि इलाहाबाद की संधि कब हुई? सत्रह सौ पैंसठ ईस्वी में। इस संधि के द्वारा अंग्रेजी ईस्ट इंडिया कंपनी को मुगल बादशाह शाह आलम से बंगाल के दीवानी तथा फौजदारी अधिकार मिल जाता है, प्राप्त होता है। उस समय जो गवर्नर था वह क्लाइव था, उसने बंगाल में दोहरे शासन की व्यवस्था की। इस नीति के कारण बंगाल का जो है खूब शोषण हुआ। जो भी कर्मचारी थे वे जी भर के बंगाल को जो है शोषण किए, खूब लूटे। इससे हुआ क्या, तब तक सत्रह सौ सत्तर ईस्वी में बंगाल में भयंकर अकाल पड़ जाता है। इस तरह से जो है सत्रह सौ बहत्तर ईस्वी में दोहरी शासन की नीति जो है उसको समाप्त कर दी जाती है। बंगाल का प्रशासन का प्रबंध का काम जो है कंपनी अपने ऊपर ले लिया। इंग्लैंड की संसद जो है एक व्यापारिक कंपनी के अधीन भारत के बीच क्षेत्रों का प्रशासन प्रबंध करने का दायित्व नहीं छोड़ सकती थी। इस नीति के कारण या जो बंगाल का लूटकांड हो रहा था, इस सब पर अपनी सत्ता पकड़ बनाने के लिए, यानी भारत की जो है सत्ता भारत पर सत्ता अपनी मजबूत करने के लिए, शासन व्यवस्था को सुचारू रूप से चलाने के लिए अंग्रेजों ने समय समय पर कुछ एक्ट पारित किए, कुछ कानून पारित किए। जब हमारा देश स्वतंत्र हुआ, आज़ाद हुआ, तो अंग्रेजों द्वारा पारित यही एक्ट भारतीय संविधान के बुलंद इमारत की निचली पायदान की मजबूत सीढ़ियाँ बनी।
प्रथम जो एक्ट था वह regulating act था। ठीक है, प्रथम जिसमें हम लोग पढ़ेंगे वह regulating act के बारे में बारे में पढ़ेंगे, जिसे नियंत्रण कानून के नाम से भी जाना जाता है, regulating act. देखिए, सबसे पहले आप यदि किसी विषय को पढ़ते हैं तो अपने मन में, अपने दिल में, अपने आत्मा से यह सवाल जरूर पूछिए कि आखिर क्यों हुआ, कब हुआ, उसका कारण क्या था, उसे लाभ क्या था। आइए हम लोग जानेंगे सत्रह सौ तिहत्तर ईस्वी का जो है regulating act, क्या कारण था कि यह regulating act पास किया गया और सत्रह सौ तिहत्तर ईस्वी में ही क्यों पास किया गया। देखिए, बंगाल विजय के बाद ब्रिटिश सरकार ने कंपनी में जो कर्मचारी थे ब्रिटिश सरकार के, यानी ईस्ट इंडिया कंपनी की, वे अधिक लूट कर रहे थे। कंपनी के जो अधिकारी थे निजी व्यापार में अधिक रुचि लेने लगे। ध्यान देंगे, बंगाल विजय के बाद बंगाल में कंपनी के जो अधिकारी थे वह निजी व्यापार में अधिक रुचि लेने लगे। इन अफसरों ने खूब धन कमाया। कंपनी की आर्थिक स्थिति गंभीर हो गई। अर्थात जो कर्मचारी थे अब कंपनी के बारे में नहीं सोच रहे हैं, अपने निजी लाभ के बारे में सोच रहे हैं। अब कंपनी की जब आर्थिक स्थिति खराब हो गई, गंभीर हो गई, तो कंपनी ने इंग्लैंड की सरकार से 10 लाख पाउंड की आर्थिक सहायता कर्ज के रूप में मांगी। कितने? 10 लाख पाउंड की आर्थिक सहायता कर्ज के रूप में इंग्लैंड की सरकार से मांगी। इन परिस्थितियों में इंग्लैंड की संसद ने कंपनी की गतिविधियों में इंग्लैंड का नियंत्रण रखने के लिए सन सत्रह सौ तिहत्तर ईस्वी में regulating act यानी नियंत्रण कानून बनाया। प्रश्न यह है दोस्तों कि आखिरकार भारत सॉरी ब्रिटिश जो सरकार थी, जब कंपनी को दे रही है रुपया, कंपनी को जो सहायता राशि दे रही है, तो जरूर उस पर नियंत्रण रखेगी कि आखिरकार पैसा का जो है सही इस्तेमाल हो रहा है कि नहीं। और एक यह बहाना था निश्चित रूप से, तो उसी के लिए जो है क्या हुआ, यानी ब्रिटिश सरकार ने कंपनी में जो है व्याप्त भ्रष्टाचार और कुप्रशासन को दूर करने के लिए सत्रह सौ तिहत्तर ईस्वी में regulating act पारित किया गया। ध्यान देंगे, क्वेश्चन पूछेगा सत्रह सौ तिहत्तर ईस्वी में regulating act पारित किया गया, उस समय इंग्लैंड के प्रधानमंत्री कौन थे? तो लॉर्ड नॉर्थ थे। इंग्लैंड के प्रधानमंत्री कौन थे? लॉर्ड नॉर्थ थे। कंपनी के शासन पर पहली बार संसदीय नियंत्रण स्थापित किया गया। पहली बार संसदीय नियंत्रण कब स्थापित किया गया? तो सत्रह सौ तिहत्तर के regulating act के तहत कंपनी को सैनिक, असैनिक तथा राजस्व संबंधी समस्त कागज पत्र ब्रिटेन की सरकार के पास भेजने का निर्देश दिया गया। यानी वहाँ से ब्रिटिश जो सरकार थी, जो संसद थी, वो कंपनी पर अपना नियंत्रण स्थापित की और यह कहा गया कंपनी से कि सैनिक, असैनिक तथा राजस्व संबंधी समस्त कागज पत्र ब्रिटेन के सरकार के पास भेजने का निर्देश दिया गया। बंगाल के गवर्नर को बंगाल का गवर्नर जनरल कहा जाने लगा। क्वेश्चन पूछता है दोस्तों, बंगाल के गवर्नर को गवर्नर जनरल किस एक्ट के तहत कहा गया? तो सत्रह सौ तिहत्तर ईस्वी के। ध्यान देंगे, बंगाल के गवर्नर जनरल, गवर्नर को गवर्नर जनरल कहा जाने लगा। इस एक्ट के तहत बनने वाले प्रथम गवर्नर जनरल कौन थे? लॉर्ड वारेन हेस्टिंग्स थे। तो पूछे जाएगा क्वेश्चन कि बंगाल का प्रथम गवर्नर जनरल कौन था? तो लॉर्ड वारेन हेस्टिंग्स थे। इसी एक्ट के तहत मद्रास, मुंबई प्रेसिडेंसी को कलकत्ता प्रेसिडेंसी के अधीन कर दिया गया, जिसका प्रमुख गवर्नर जनरल होता है। ध्यान देंगे, सत्रह सौ तिहत्तर ईस्वी से पहले जो भी भारत के क्षेत्र को अंग्रेज जीते हुए थे, उसे तीन प्रेसिडेंसियों के माध्यम से उस पर अपना शासन स्थापित करते थे। एक मुंबई में था, एक कलकत्ता में था और एक मद्रास में था। तो अब क्या किया गया कि मुंबई और मद्रास की जो प्रेसिडेंसी थी उसको कलकत्ता प्रेसिडेंसी के अधीन कर दिया गया। ठीक है, गवर्नर जनरल को जो है परिषद था, गवर्नर जनरल का, सॉरी, गवर्नर जनरल का जो परिषद थे उसमें चार सदस्य थे, यानी एक गवर्नर जनरल और चार सदस्य थे। संपूर्ण कलकत्ता प्रेसिडेंसी का प्रशासन तथा सैनिक शक्ति इसी सरकार में नहीं थी। यानी कलकत्ता प्रेसिडेंसी का जो भी प्रशासन था, सैनिक शक्ति थी, वह जो है आपको इस परिषद के अधीन थी। इस परिषद में जो होता था बहुमत के आधार पर निर्णय होता था, यानी जो भी फैसला लेना होता था इस परिषद के सदस्य आपस में जो है वोटिंग करते थे उस मुद्दा को लेकर के, और जो भी बहुमत होता उसी पर निर्णय होता था। लेकिन जब बहुमत बराबर हो जाता था तो उस समय गवर्नर, गवर्नर जनरल को यह अधिकार था कि वह निर्णायक मत दे सकता था। अब जो कि भ्रष्टाचार को खत्म करना था, इसलिए न्याय व्यवस्था को जो स्थापित करने के लिए, न्याय न्याय व्यवस्था के लिए सत्रह सौ चौहत्तर ईस्वी में कलकत्ता में उच्चतम न्यायालय यानी सर्वोच्च न्यायालय की स्थापना की गई। सत्रह सौ चौहत्तर ईस्वी में कलकत्ता में उच्चतम न्यायालय की स्थापना की गई। क्वेश्चन पूछेगा, ठीक है, क्वेश्चन पूछेगा कि कलकत्ता में उच्चतम न्यायालय की प्रथम बार स्थापना कब हुई? तो सत्रह सौ चौहत्तर ईस्वी में। किस एक्ट के तहत? तो regulating act सत्रह सौ तिहत्तर। उस उच्चतम न्यायालय का जो मुख्य न्यायाधीश थे, उच्चतम न्यायालय के जो प्रथम न्यायाधीश थे, मुख्य न्यायाधीश थे, वह जे वे थे एलिजा इम्पे। कौन थे? एलिजा इम्पे। देखिए दोस्तों, बहुत बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन इसमें समाहित किया गया है। सत्रह सौ तिहत्तर ईस्वी के जो पृष्ठभूमि थी उसको भी मैंने बता दिया, इसलिए आप ध्यान से इसको सुनिए, देखिए और नोट्स जरूर बनाइए ताकि भविष्य में आपको काम आ सके। और इस मुख्य न्यायाधीश के अलावा तीन अन्य न्यायाधीश भी थे। कौन कौन थे? तो चैम्बर्स थे, लीमेस्टर थे और हाइड थे। कंपनी का कोई भी पदाधिकारी किसी भी व्यक्ति से कोई उपहार, दान या पुरस्कार नहीं ले सकता था।
जैसे कि हम लोग अभी जस्ट थोड़ा देर पहले देखे कि कंपनी के जो पदाधिकारी थे वे निजी व्यापार पर अधिक ध्यान देते थे, जिससे कंपनी की आर्थिक स्थिति क्या होती, गड़बड़ हो गई थी। इसीलिए अब यह न्यायालय के द्वारा विधि स्थापित किया गया, नियम बनाया गया कि अब कोई भी पदाधिकारी, कोई भी व्यक्ति उपहार या दान या पुरस्कार नहीं ले सकता था। अधिनियम के अनुसार कंपनी के प्रत्येक अधिकारी के लिए यह आवश्यक हो गया कि इंग्लैंड लौटते समय वह अपने संपत्ति का विवरण दे तथा यह बताए कि उसने संपत्ति किस तरह प्राप्त की है। regulating act ने एक ईमानदार शासन के जो है आधारभूत सिद्धांत निश्चित किया, यानी जो भी भ्रष्टाचार था उसको कमी को दूर करने के लिए जो है regulating act जो है अग्रसर हुआ। ध्यान देंगे। लेकिन इस सब के बावजूद regulating act में कुछ त्रुटियां रह गई। देखते हैं कौन कौन त्रुटि थी कि मान लीजिए गवर्नर जनरल तो पद बना दिया गया, परिषद भी बना दिया गया, लेकिन होता क्या था, जो परिषद के सदस्य थे और गवर्नर जनरल के सदस्य थे उनमें हमेशा झगड़े होते रहते थे किसी न किसी बात को लेकर के। न्यायालय तो स्थापित कर दिया गया, पर कौन सी कानून पर चलेगा न्यायालय यह निश्चित नहीं किया गया। जैसे भारत की जो न्यायिक विधि व्यवस्था है संविधान के तहत उसमें निहित है कि किन बातों को जो उनको लेकर चलना है, यानी संविधान के तहत ही उनको चलना है। लेकिन जो न्यायालय कलकत्ता में स्थापित है सत्रह सौ चौहत्तर ईस्वी में, इसके लिए उस समय कोई कानून नहीं बनाया गया कि इस न्यायालय कौन से कानून पर चलेगा, निश्चित नहीं था। परिषद और न्यायालय का अधिकार क्षेत्र भी निश्चित नहीं किया गया था। परिषद भी बना दिया गया, न्यायालय भी बना दिया गया, लेकिन दोनों का अधिकार क्षेत्र यह बांटा नहीं गया था, निश्चित नहीं किया गया था कि इनका अधिकार क्षेत्र कौन-कौन है। गवर्नर जनरल को अन्य प्रेसिडेंसी पर पूरा अधिकार नहीं दिया गया। मान लीजिए और भी प्रेसिडेंसी थी, उस पर पूर्ण रूप से इनको अधिकार नहीं दिया गया। अतः सत्रह सौ तिहत्तर ईस्वी के regulating act की त्रुटियों को समाप्त करने के लिए सत्रह सौ इक्यासी ईस्वी में act of settlement लाया गया। यानी क्वेश्चन पूछे कि सत्रह सौ तिहत्तर ईस्वी के regulating act की जो भी त्रुटियां थी उसको दूर करने के लिए कौन सा कानून पारित किया गया, तो act of settlement कब, सत्रह सौ इक्यासी। यानी सत्रह सौ इक्यासी ईस्वी के जो act of sattelment थे उसको स्पेशल लाया गया सत्रह सौ तिहत्तर की कमियों को दूर करने के लिए। ठीक है, इसी एक्ट के तहत यानी act of settlement के तहत ही गवर्नर को अब बंगाल, बिहार तथा उड़ीसा के लिए भी विधि बनाने का अधिकार दिया गया। तो मुझे पूर्ण विश्वास है आशा है कि आप लोगों का यह वीडियो, आप लोगों को यह वीडियो अच्छा लगा होगा। जरूर लाइक करें, शेयर करें और ध्यान दें, यदि आप इस वीडियो का चाहते हैं कि आपको PDF प्राप्त हो तो नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में whatsapp group का लिंक दिया गया है, आप सीधे क्लिक करके वहां ज्वाइन कर सकते हैं। और चाहते हैं कि शून्य से शिखर तक पहुंचे तो पॉलिटी का जो है वीडियो आज से शुरू हुआ है, निश्चित नित्य दिन आपके लिए एक एक करके पॉलिटी के हर टॉपिक पर जो है वीडियो लेकर लाएंगे। और यह वादा करते हैं कि यदि आप मन से पढ़ते हैं, दिल लगाकर पढ़ते हैं, नोट्स बनाते हैं, तो आपको दुनिया के किसी दूसरे यूट्यूब चैनल पर जाना नहीं पड़ेगा। धन्यवाद यहाँ तक देखने के लिए। Thank you.